लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइप को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए रक्षा खेत्र में आज जो साथ नई कम्पनिया उतरने जा रही है वो समर्थ राष्के उनके संकल्पों को और मजबूती देगी साथियों इस वर्ष भारत ने अपनी आजादी के 75 साल में प्रवेश किया है आजादी के इस अम्रित काल में देश एक नए भविश्य के निर्माण के लिए नए संकल्प ले रहा है और जो काम दसकों से अटके थे उन्हें पूरा भी कर रहा है 41 ओर्डिनन्स फेक्टरिस को नए स्वरूप में किये जाने का निर्णै साथ नए कंपनियों की ये शुरुवात देश की इसी संकल्प यात्रा का हिस्सा है ये निर्णै पिछले 15-20 साल से लटका हुआ था मुझे पूरा भरोसा है कि ये सभी साथ कंपनियां आने वाले समय में भारत की सैन्य ताकात का एक बहुत बड़ा आधार मनेगी साथियों हमारी ओर्डिनन्स फेक्टरिस कभी दुनिया की शक्ति साली संस्ताव में गिनी जाती थी इन फेक्टरिस के पास सो डेड़ सो साल से भी जादा का अनुभव है विश्व युद्ध के समय भारत की ओर्डिनन्स फेक्टरिस का दमखम दुनिया ने देखा है हमारे पास बहतर संसाधन होते थे वर्ल क्लास कील होता था आजादी के बाद हमें जरूरत थी इन फेक्टरिस को अपग्रेड करने की न्यू एज टेक्टनोलोजी को अपनाने की लेकिन इस पर बहुत ध्यान नहीं दिया गया समय के साथ भारत अपनी सामरीक जरूरतों के लिए विदोश्व पर निर्भर होता गया इस्तिती में परिवर्तन लाने में ये नई साथ डिफेंस कमपनियां बहुत बड़ी भूमी का निभाएगी साथियों आत्म निर्भर भारत अभ्यान के तहत देश का लक्ष भारत को अपने दम पर दुनिया की बड़ी सैन्य ताकत बनाने का है भारत में आधुनिक सैन्य इंडिस्ट्री के विकास का है पिछले साथ वर्षों में देश ने मेकिन इंडिया के मंत्र के साथ अपने इस संकल्प को आगे बढ़ाने का काम किया है